नमस्कार साथियों, इस वीडियो में चर्चा करेंगे नागरिक शास्त्र का जो मॉडल पेपर है, यानी कि कौन से प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं उसके बारे में। लेकिन पहले थोड़ा सा उसका मॉडल भी समझ लेते हैं कि नागरिक शास्त्र में परीक्षा किस प्रकार से पूछे गए थे 2020 में, यानी कि 2020 का मॉडल पेपर क्या था, वो इस प्रकार से था। आप देख सकते हैं समय तीन घंटे पंद्रह मिनट दिया गया था और पूर्णांक सौ नंबर का था ये। निर्देश दिया गया है, निर्देश भी एक बार पढ़ लेते हैं ताकि परीक्षा के पहले अगर ये सारी चीज़ें पता रहती हैं तो परीक्षा में आराम रहता है, किसी प्रकार के तनाव की बातें नहीं रहती हैं। तो निर्देश एक बार ध्यानपूर्वक से पढ़ लेते हैं, उसके बाद आगे के प्रश्नों का प्रैक्टिस भी करेंगे। तो पहले निर्देश दिया गया है, प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित हैं। दूसरा, सभी प्रश्न अनिवार्य हैं, यानी कि ऑल क्वेश्चंस आर कंपलसरी, और उसके सामने उसके अंक भी लिखे रहेंगे। तीसरे में बताया गया है कि इसके बाद ये सब बताए गए हैं पॉइंट्स कि कितने क्वेश्चन से कितने क्वेश्चन के बीच में किस किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और ध्यान रहे कि सभी क्वेश्चन के सामने उनके अंक भी दिए रहते हैं परीक्षा में। तो तीसरा पॉइंट है, प्रश्न संख्या एक से दस तक बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो में आज पांच बहुविकल्पीय प्रश्नों के बारे में चर्चा भी करेंगे। चौथा है, प्रश्न संख्या ग्यारह से बीस तक अति लघु उत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं, जिनका दस शब्दों में आंसर लिखना होता है, यानी कि एक से दो लाइनों में अगर इसका आप उत्तर लिख देंगे तो पर्याप्त रहेगा। और चौ पांचवा है, प्रश्न संख्या इक्कीस से छब्बीस तक के प्रश्नों का उत्तर प्रत्येक लगभग पचास शब्दों में लिखना होगा। पचास शब्दों मतलब कि एक छोटा सा पैराग्राफ लिख देंगे, पर्याप्त रहेगा। छठा, प्रश्न संख्या सत्ताईस से तीस तक के प्रश्नों में प्रत्येक का उत्तर लगभग सौ से सवा सौ शब्दों में देना होगा। सातवां, प्रश्न संख्या इकतीस एवं बत्तीस दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हैं, जिनका उत्तर लगभग ढाई सौ शब्दों में देना होगा। और आठवां, सभी प्रश्नों के निर्धारित अंक उनके सामने लिखे हुए हैं। तो आज पांच प्रश्न जो बहुविकल्पी टाइप के हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे, विस्तार पूर्वक से थोड़ा जानकारी लेने का प्रयास करेंगे। इसमें है पहला क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे, यानी कि पहले एजुकेशन मिनिस्टर कौन थे, उसके बारे में पूछा गया है। इसमें चार ऑप्शन हैं। नंबर एक रफ़ी अहमद किदवई, नंबर दो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, नंबर तीन सर्वपल्ली राधाकृष्णन, नंबर चार पी डी टंडन। तो इसका सही आंसर क्या है उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं, पहले ये जान लें कि उसके बारे में थोड़ा सा फैक्ट्स की राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है, क्योंकि इस टाइप के प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं। तो राष्ट्रीय शिक्षा दिवस ग्यारह नवंबर को मनाया जाता है। ये जो तस्वीर देख रहे हैं ये मौलाना अबुल कलाम की तस्वीर है, और जो आमिर खान साहब हैं जो बॉलीवुड के एक महान अभिनेता हैं, वो उन्हीं के ख़ानदान से ताल्लुकात रखते हैं, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के ख़ानदान से। तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के बारे में पहले थोड़ा जान लेते हैं। ग्यारह नवंबर को भारत में राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। भारत में राष्ट्रीय शिक्षा दिवस देश के प्रथम शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की स्मृति में मनाया जाता है। तो इससे उस प्रश्न का आंसर में मिल गया कि भारत में राष्ट्रीय शिक्षा दिवस देश के प्रथम शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की स्मृति में मनाया जाता है।
11 नवंबर को मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की जयंती होने के कारण 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। और राष्ट्रीय शिक्षा दिवस की स्थापना कब हुई थी ये अगर पूछ लिया गया तो 2008 में राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 2008 से मनाया जा रहा है। और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के बारे में थोड़ी सी और जानकारी प्राप्त कर लेते हैं, क्योंकि वो राष्ट्रीय आंदोलन में भी पार्टिसिपेट किए थे। तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री थे। वे 15 अगस्त 1947 से 2 फरवरी उन्नीस सौ अट्ठावन तक, यानी कि लगभग ग्यारह, दस ग्यारह साल तक देश के शिक्षा मंत्री रहे थे। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का जन्म 11 नवंबर अठारह सौ अट्ठासी को हुआ था। तो 11 नवंबर को उनका जन्म हुआ था, इसीलिए 11 नवंबर को शिक्षा दिवस भी मनाया जाता है। वे गांधी जी की विचारधारा से काफ़ी प्रभावित थे। उन्होंने खिलाफत आंदोलन में हिस्सा लिया था। खिलाफत आंदोलन वही है जो कि 1930 से 34 तक लगभग चला था, चार पाँच साल चला था, बीस से चौबीस तक शायद, जिसमें महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू ये सारे मिल करके हिंदू मुस्लिम एकता को बहुत ज़्यादा प्रमोट किए थे। तो वही था आपका खिलाफत आंदोलन में हिस्सा ये भी लिए थे। वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस जो आज की कांग्रेस है के सदस्य भी रहे थे। वे 1923 में पैंतीस वर्ष की आयु में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे युवा अध्यक्ष बने। उन्होंने असहयोग आंदोलन जो कि महात्मा गांधी ने चलाया था 1921 में चलाया था, स्वदेशी आंदोलन जो कि 1905 से ही चला था, 1905 से 11 तक स्वदेशी आंदोलन चला था, धरसना सत्याग्रह तथा भारत छोड़ो आंदोलन जो कि 1942 में चला था उसमें भी हिस्सा लिए थे और देश की स्वतंत्रता के लिए सक्रिय होकर कार्य किया था उन्होंने। तो ये है आपके इस क्वेश्चन का पहले क्वेश्चन का आंसर। तो इसमें यदि आप देखेंगे कि स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे तो इसका ऑप्शन बी हो जाएगा मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, इसमें लिखा नीति आयोग अस्तित्व में आया, यानी कि नीति आयोग अस्तित्व में कब आया। पहला ऑप्शन है एक दिसंबर 2015, दूसरा एक फरवरी 2015, तीसरा एक जनवरी 2015, चौथा एक नवंबर 2015। तो इसका सही उत्तर क्या होगा, इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि इसका सही उत्तर क्या होगा। तो यहाँ पर विकीपीडिया के पेज से ये लिया गया है। नीति आयोग के बारे में पहले थोड़ी जानकारी ले लेते हैं, क्योंकि इस वाले क्वेश्चन में सीधा सीधा ये पूछ लिया गया है कि इसकी स्थापना कब हुई थी, लेकिन इसमें और भी संभावित जो प्रश्न हो सकते हैं उसके बारे में भी थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। नीति आयोग को, जैसे नीति की स्पेलिंग होती है एन I T I, नीति मतलब national institute of transforming India ये होता है। हिंदी में अगर उसका अनुवाद करेंगे तो राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान नीति का पूरा नाम है। ये भारत सरकार द्वारा गठित एक नया संस्थान है जिसे योजना आयोग के स्थान पर बनाया गया था। योजना आयोग आपको पता होगा, पंडित जवाहरलाल नेहरू जो देश के प्रथम प्रधानमंत्री थे, उन्होंने उन्नीस सौ इक्यावन में योजना आयोग का गठन किया था। उसका मकसद यही था कि एक वो थिंक टैंक के रूप में काम करें, योजनाएँ बनाएँ। बहुत सारे लोग उसमें जो थिंकर हैं, विचारक हैं या नेता हैं, वो बैठ करके एक मंच पर बैठ करके इस बात का डिसीजन करेंगे कौन सी योजना किस चीज़ के लिए उपयोगी होगी। तो योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग का गठन किया गया था और कब गठन किया गया था ये क्वेश्चन इस प्रश्न में पूछा गया है। तो 1 जनवरी 2015 को इस नए संस्थान के संबंध में जानकारी देने वाला मंत्रिमंडल का प्रस्ताव जारी किया गया था। तो 1 जनवरी 2015 यह संस्थान सरकार के थिंक टैंक के रूप में सेवाएँ प्रदान करता है और उसे निर्देशात्मक एवं नीतिगत गतिशीलता प्रदान करेगा। थिंक टैंक मतलब वही कि एक ऐसा समूह जिसमें कुछ बुद्धिजीवी लोग रहते हैं जो देश के विकास के लिए योजनाएँ बनाने का काम करते हैं, वो होता है थिंक टैंक। तो नीति आयोग केंद्र और राज्य स्तरों पर सरकार को नीति के प्रमुख कारकों के संबंध में प्रासंगिक, महत्वपूर्ण एवं तकनीकी परामर्श उपलब्ध कराएगा। इसमें आर्थिक मोर्चे पर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय आयात, देश के भीतर साथ ही साथ अन्य देशों की बेहतरीन पद्धतियों का प्रसार, नए नीतिगत विचारों का समावेश और विशिष्ट विषयों पर आधारित समर्थन से संबंधित मामले शामिल होंगे। नीति आयोग के मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है इस समय, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो अमिताभ कांत हैं। नीति आयोग के सदस्यों में विवेक देवराय, वी के सारस्वत, रमेश चंद्र, विनोद पाल शामिल हैं। योजना आयोग और नीति आयोग में मूलभूत अंतर है कि इससे केंद्र से राज्यों की तरफ चलने वाले एक पक्षीय नीतिगत क्रम को एक महत्वपूर्ण विकासवादी परिवर्तन के रूप में राज्यों को वास्तविक और सतत भागीदारी से बदल दिया जाएगा। इसका मतलब यही है कि जब योजना आयोग को गठन किया गया था तो जो नीतियां बनाई जाती थी वो प्रधानमंत्री के स्तर पर बनाई जाती थी, यानी कि प्रधानमंत्री और कुछ लोग बैठ करके मंत्रिमंडल में नीति बना दिए तो वो नीचे तक आकर काम करते थे। लेकिन नीति आयोग जो है उसमें इसका उल्टा है। इसमें राज्यों के जो मुख्यमंत्री हैं, राज्यों के अन्य मंत्री हैं, बहुत सारे मंत्री हैं, उसमें बहुत सारे थिंकर लोग बैठ करके एक साथ बनाते हैं, योजना बनाते हैं। तो इससे क्या होता है कि एक प्रकार से जो संकेंद्रण केंद्र में हुआ करता था उसको थोड़ा सा फैला दिया गया है, यानी कि नीचे से ऊपर तक आएगा फिर ऊपर से नीचे तक जाएगा। इस प्रकार की योजनाएं इसमें बनाने का लक्ष्य रखा गया है। इसके बारे में थोड़ी सी और जानकारी प्राप्त कर लेते हैं नीति आयोग के बारे में कि इसका गठन यानी कि उसमें कौन-कौन से लोग रहते हैं, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन भी अक्सर परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है। तो नीति आयोग का एक अध्यक्ष होता है, वो अध्यक्ष भारत का प्रधानमंत्री होता है और इस समय भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं, माननीय प्रधानमंत्री हैं ये, तो ये उसके अध्यक्ष हैं नीति आयोग के। उपाध्यक्ष डॉक्टर राजीव कुमार हैं। ये तीनों सदस्य जो हैं ये पूर्णकालिक सदस्य हैं, यानी कि इसमें पूर्णकालिक सदस्य होते हैं। गठन किस प्रकार होता है, एक अध्यक्ष होते हैं, एक उपाध्यक्ष होते हैं, तीन पूर्णकालिक सदस्य होते हैं और चार पदेन सदस्य होते हैं। पदेन सदस्य भी आप देख सकते हैं, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी हैं और गृह मंत्री अमित शाह हैं, ये पहले थे, गृह मंत्री अमित शाह पहले थे।
अभी वो उनको रक्षा मंत्री बनाया गया है और इस समय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, गृह मंत्री राजनाथ सिंह जी हैं। तीसरा श्रीमती निर्मला सीतारमण, वित्त मंत्री और कारपोरेट कार्य मंत्री निर्मला सीतारमण जी हैं। और श्री नरेंद्र सिंह तोमर जो कि कृषि किसान कल्याण मंत्री हैं। ये सारे जो हैं चारों सदस्य, ये पदेन सदस्य हैं और कुछ विशेष आमंत्रित सदस्य भी होते हैं इसमें। इसके अलावा मुख्य कार्यकारी अधिकारी जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होता है वो श्री अमिताभ कांत जी हैं। तो इसके बारे में ये थोड़ी सी जानकारी लिया गया है। अब अगले क्वेश्चन पर आते हैं, यानी नीति आयोग अस्तित्व में कब आया था, तो पता लग गया कि 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग अस्तित्व में आया था। फिर तीसरा क्वेश्चन, 14 निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था, तो 14 निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? पहला ऑप्शन है उन्नीस सौ अड़सठ, दूसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ छाछठ, तीसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ पैंसठ, चौथा ऑप्शन है उन्नीस सौ सड़सठ। तो देखते हैं बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था, यानी कि 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण एक साथ कब किया गया था। तो यहाँ पर हम दिखाते हैं आपको बीबीसी का एक न्यूज़ आया था, बीबीसी यहाँ पर आपको दिखा दें, स्रोत बीबीसी हिंदी करके है डॉट कॉम वेबसाइट, आप इसके जाएंगे तो वहाँ पे जानकारी मिल जाएगी। यहाँ पर भारतीय अर्थव्यवस्था उतार चढ़ाव नाम का पेज मिलेगा। यहाँ पर आपको बैंकों के राष्ट्रीयकरण के बारे में जानकारी दी गई है। तो इंदिरा गांधी जब प्रधानमंत्री बनी थी पहली बार, तो इंदिरा गांधी ने अपने प्रधानमंत्रित्व काल में बैंकों के राष्ट्रीयकरण का अहम फैसला किया था। उन्होंने 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को 14 निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया था। इन बैंकों पर अधिकतर बड़े औद्योगिक घरानों का कब्जा था। तो इसका आंसर मेरे ख्याल से इस वाले लाइन में मिल गया कि उन्होंने 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को 14 निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया था। इसके बाद राष्ट्रीयकरण का दूसरा दौर 1980 में हुआ, जब वो दूसरी बार प्रधानमंत्री बनी थी 1980 में, तब हुआ, जिसके तहत 7 और बैंकों को राष्ट्रीयकृत कर कर दिया गया था। अब भारत में 27 बैंक राष्ट्रीयकृत हैं। यानी कि सबसे पहले अगर पूछा जाए कि सबसे पहले 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था, तो 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को। अगर इस प्रकार से पूछा जाए कि उन्नीस सौ अस्सी में जिसके तहत जब अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए कि 7 बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था, तो 1980 में 7 बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था। इसके पहले तक केवल एक बैंक, भारतीय स्टेट बैंक राष्ट्रीयकृत था, यानी कि राष्ट्र, जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है वो सबसे पहली ऐसी बैंक थी जो राष्ट्रीयकृत यानी कि नेशनलाइज्ड वो बैंक था। भारतीय स्टेट बैंक का जो राष्ट्रीयकरण हुआ था वो 1955 में हो गया था, कर दिया गया था, और उन्नीस सौ अट्ठावन में इसके सहयोगी बैंकों को भी राष्ट्रीयकृत कर दिया गया था। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में और सारे बैंकों को मर्ज करके एक बड़ा सा भारतीय स्टेट बैंक बना दिया गया था। विशेषज्ञों का मानना है कि राष्ट्रीयकरण के बाद भारत के बैंकिंग में अभूतपूर्व प्रगति हुई है। ऐसा माना जाता है कि जब बहुत सारे बैंकों को एक साथ मर्ज कर दिया जाए तो उससे बैंकों का जो कार्यकुशलता है वो बढ़ जाती है। जैसे वर्तमान के प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी भी इसके बहुत सारे बैंकों का राष्ट्रीयकरण और साथ साथ में जो मर्जिंग वाला काम है वो करने बहुत तेज़ी से कर रहे हैं। हालाँकि भारत में अब विदेशी और निजी क्षेत्र के बैंक सक्रिय हैं, लेकिन एक अनुमान के अनुसार बैंकों की सेवाएँ लेने वाले लगभग नब्बे फीसद लोग अब भी सरकारी क्षेत्रों के बैंकों की सेवाएँ लेते हैं। इंदिरा गांधी ने अपने कार्यकाल के दौरान एक अन्य अहम आर्थिक फैसले में प्रीवी पर्स या राजे रजवाड़े को दी जाने वाली पेंशन समाप्त कर दी थी। ये बहुत अहम फैसला था उनका, जब वो ये आपका लगा था, इमरजेंसी लगी थी 1975 से 77 तक, तो उसके आसपास में प्रीवी पर्स जो है, जो रजवाड़ों को एक प्रकार से उनको विभिन्न प्रकार के लाभ मिलते थे, पेंशन मिलते थे, उनको तोपों की सलामी दी जाती थी, तो वो सब प्रीवी पर्स वाले जो मामले थे उसको हटा दिया गया था। और संविधान में ये व्यवस्था भी की गई है कि किसी भी व्यक्ति को अगर राष्ट्र उसको उपाधि दे रहा है तब तो ठीक है, लेकिन कोई व्यक्ति अपने आप से उपाधि ले ले या कोई गैर सरकारी उपाधि वो नहीं ले सकता है। जैसे डॉक्टर की उपाधि ले सकता है, जो कि पढ़ाई के बाद पीएचडी करने के बाद डॉक्टर की उपाधि मिल जाती है तो वो ले सकता है, एडवोकेट की उपाधि ले सकता है। ऐसे तरह तरह की उपाधियां हैं जो भारत सरकार प्रोवाइड करती हैं, वो लिया जा सकता है। लेकिन अन्य कई प्रकार की जो उपाधियां होती हैं उसको समाप्त कर दिया गया इसी प्रीवी पर्स के जरिए। इसके पहले तक लगभग 400 राजघरानों को 1947 के बाद से ही प्रीवी पर्स के रूप में सरकार की ओर से एक धनराशि दी जाती थी। यानी कि 1947 के बाद से ही जब ये समाप्त हो गया 1970-80 के दशक में, तो उसके पहले पहले बहुत सारे राजा महाराजों को प्रीवी पर्स के तहत एक कानून था ये, जिसमें उनको विभिन्न योजनाओं के तहत उनको बहुत सारे लाभ दिए जाते थे। ये चीज़ समाप्त कर दिया गया। तो इसका, इस क्वेश्चन का आंसर इसमें मिल गया कि उन्होंने 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को 14 निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया था। तो इसमें उन्नीस सौ उनहत्तर नहीं दिया गया है, उन्नीस सौ अड़सठ, छाछठ, पैंसठ, सड़सठ दिया गया है। तो इसमें हम सही उत्तर उन्नीस सौ अड़सठ को लगा सकते हैं। और ऑप्शन में अगर उन्नीस सौ उनहत्तर दिया रहेगा तो उसको लगाएंगे, इसमें उन्नीस सौ उनहत्तर नहीं दिया हुआ है तो इसलिए उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में हम यहाँ पे लगा सकते हैं। चौथा क्वेश्चन है, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो पहला ऑप्शन है महात्मा गांधी, दूसरा लाल बहादुर शास्त्री, तीसरा सी राजगोपालाचारी, चौथा सुभाष चंद्र बोस। तो जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था, इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। जय जवान जय किसान का नारा दिया था अपने लाल बहादुर शास्त्री। लाल बहादुर शास्त्री जो थे वो भारत के दूसरे दूसरे प्रधानमंत्री भी थे। जब पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का उन्नीस सौ चौंसठ में देहावसान हो गया था, तो इनको तुरंत तत्कालीन इनको प्रधानमंत्री बनाया गया तत्काल में। तो उन्होंने एक इसमें जय जवान जय किसान नाम का एक नारा दिया था। यह नारा सबसे पहले 1965 के भारत पाक युद्ध के दौरान दिया गया था। जैसे आपको पता है कि उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध हुआ था, 1965 में भारत पाक युद्ध हुआ था, 1971 में फिर से भारत पाक युद्ध हुआ था।
और 1965 के बाद पैंसठ से सड़सठ तक दो तीन साल लगातार सूखा भी पड़ गया था, तो उस समय खाद्य की बहुत ज़्यादा समस्या भी आ गई थी। तो उन खाद्य की समस्या को दूर करने के लिए, यानी हरित क्रांति लाने के लिए, ग्रीन रेवोल्यूशन लाने के लिए, वाइट रेवोल्यूशन यानी कि मिल्क रेवोल्यूशन लाने के लिए भी इन्होंने बहुत अच्छा काम किया और उनको कृषि क्षेत्र में अभूतपूर्व काम करने के लिए याद भी किया जाता है। तो इसे भारत का राष्ट्रीय नारा भी कहते हैं, जो जवान एवं किसान के श्रम को दर्शाता है। और प्रधानमंत्री मोदी जी जय जवान जय किसान जय विज्ञान नाम का नारा भी दिया था, तो ये भी एक नोटेबल पॉइंट है। पांचवें क्वेश्चन पर आते हैं। पांचवा क्वेश्चन है, सुकर्णो किस देश के राष्ट्रपति थे? आपके सिलेबस में जो नाम है यानी कि नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट यानी कि गुट निरपेक्ष आंदोलन, उससे संबंधित ये क्वेश्चन है। तो सुकर्णो किस देश के राष्ट्रपति थे? पहला ऑप्शन थाईलैंड, दूसरा मलेशिया, तीसरा इंडोनेशिया, चौथा श्रीलंका। तो देखते हैं सुकर्णो किस देश के राष्ट्रपति थे। सुकर्णो इंडोनेशिया के पहले राष्ट्रपति थे, यानी कि सुकर्णो कहाँ के राष्ट्रपति थे? तो इंडोनेशिया के। और इंडोनेशिया के पहले राष्ट्रपति कौन थे? तो सुकर्णो थे। इनके बारे में थोड़ी जानकारी ले लेते हैं। सुकर्णो 6 जून 1901 से 21 जून 1970 यानी कि 6 जून 1901 को इनका जन्म हुआ था और 1901 में ही जन्म हुआ था अपने जो एक हैं जो आरएसएस से जुड़े हुए थे, उनके ऊपर वीडियो भी बनाया हूँ, उनका भी जन्म 1901 में हुआ था। और सुकर्णो का जो मृत्यु है 1970 में हुआ था। स्वतंत्र के पहले नेता, इंडोनेशिया के पहले जो नेता थे वो ये थे। जावा में इनका जन्म हुआ था। जैसे आपको पता होगा इंडोनेशिया में बहुत सारे द्वीप हैं, जावा है, सुमात्रा है, बल्कि एशिया महाद्वीप में सबसे अधिक द्वीपों वाले देश की बात करें तो इंडोनेशिया ही है। तो जावा में इनका जन्म हुआ था। डच ईस्ट इंडीज का हिस्सा था जावा। जैसे डच हमारे भारत में भी कई साल रहे थे, तो डच वाले इंडोनेशिया पर भी कब्जा किए थे। डच डच ईस्ट इंडीज का हिस्सा था जावा पहले। सुकर्णो बल्कि इंडोनेशिया के मूल संसदीय प्रणाली का समर्थन करने से उन्नीस सौ उनचास में सत्ता में आने के लिए वह एक निर्देशित लोकतंत्र पर नियंत्रण आयोजित बनाया। और यहाँ पर जान लेते हैं कि उनका मृत्यु कब हुआ था। तो सुकर्णो उन्नीस सौ पैंसठ में एक सैन्य तख्तापलट द्वारा अपदस्थ कर लिया गया और 1970 में उनको नज़रबंद कर दिया गया, जिसके बाद उनकी मृत्यु हो गई। तो इस वीडियो में जो कक्षा 12 के नागरिक शास्त्र विषय हैं उसमें पांच बहुविकल्पी प्रश्नों के बारे में चर्चा किया गया है, जिसमें स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, नीति आयोग अस्तित्व में कब आया तो 2015 में आया। चौदह निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया तो उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया था, लेकिन इसमें उन्नीस सौ अड़सठ आप लगा सकते हैं। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? लाल बहादुर शास्त्री ने। सुकर्णो किस देश के राष्ट्रपति थे? तो वो आपके इंडोनेशिया के राष्ट्रपति थे। इंडोनेशिया की राजधानी अभी बदला भी गया है, जो जहाँ पर पहले था उसको बदल करके शायद ब्रुनेई द्वीप है वहाँ पर कर दिया गया है। तो इस वीडियो में मुख्य रूप से इतना ही। आगे की वीडियो में भी इस प्रकार की वीडियो बनाते रहेंगे और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि अन्य साथियों को भी इसका लाभ प्राप्त हो सके। वीडियो के देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, नमस्कार।